एक दफ़ा फिर हमारे फ्रेम में मौजूद है Dawood Gee Dawood. इनकी इंट्रोडक्शन की बात की जाए, ये मशहूर और मरूफ टैरो का रीडर होने के साथ साथ पामिस्ट भी है, astrologer भी है और न्यूमरोलॉजिस्ट भी है। आज हमारा जो टॉपिक है वो बड़ा रिसेंट है और बड़ा हाईलाइटेड सा टॉपिक है। जैसे कि आप जानते हैं कि हमारी पाकिस्तानी टीम के captain babar azam, babar azam को कोई गालियों में याद करता है तो कोई तालियों में याद करता है। आजकल की सिचुएशन देखी जाए, कोई अप्रिशिएट करता है तो कोई क्रिटिसाइज करता है। लेकिन आज जाने जा रहे हैं कि babar azam के सितारे क्या कहते हैं, उनकी हाथ की लकीरें क्या कहती हैं, क्या उनका मुस्तकबिल हम देख रहे हैं क्रिकेट में, पाकिस्तानी टीम में कैसा वो खेलेंगे, क्या क्या करने वाले हैं। तो हमारे साथ दाऊद सर मौजूद हैं, इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर।
जी वालेकुम अस्सलाम।
सर कैसे हैं आप?
अल्हम्दुलिल्लाह।
सर बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सर सबसे पहला सवाल मेरा ये है कि जी babar azam कब तक जो है वो क्रिकेट में रहने वाले हैं और क्या क्या जो और दिखाने वाले हैं?
अच्छा जी, सबसे पहले आपका शुक्रिया। और babar azam की अगर मैं बात करूं तो babar azam का बज़ाते खुद न्यूमरोलॉजी में इल्मुल अदाद में एक नंबर बनता है।
ओके।
अच्छा, एक नंबर के जो लोग होते हैं थोड़े से ज़िद्दी होते हैं, लेकिन जिस भी शोबे में जाते हैं उनकी अपनी नाम पहचान होती है।
हम्म हम्म हम्म
अगर मैं क्रिकेट की बात करूं, क्योंकि उनका क्रिकेट का शोबा है, तो क्रिकेट के शोबे में उनको बिलाशुबा काफ़ी ज़्यादा टैलेंट है, लेकिन मसला ये है कि हमने उनके ऊपर जो है डबल प्रेशर डाल दिया, एक कप्तानी का
हम्म एक बल्लेबाजी का,
और दूसरा बल्लेबाजी का और तीसरा वर्ल्ड कप का और चौथा इंडिया का।
हम्म हम्म
ये तीन चार प्रेशर जब उनके ऊपर हो गए हैं तो वो उनके उसके हो गए हैं आसान ख़ता।
हम्म
वो जिस तरह कहते हैं कि बड़े मैच के बड़े प्लेयर विराट कोहली, इसी तरह ये जो babar azam है ये बड़ा प्लेयर है, बड़ा नाम है, ऐसी बात नहीं है, ये छोटा नाम नहीं है।
हम्म
पाकिस्तान में ये बड़ी देर के बाद ऐसा प्लेयर पैदा हुआ है, मगर वर्ल्ड कप का प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर सका, जिसकी वजह से जो है वो प्रॉब्लम में आ गया है।
हम्म हम्म
अच्छा, यहाँ पे एक मैं बहुत अहम नुक्ता भी आपको बताता जाऊँ, वो ये कि आपको पता है कि जब एक बंदा अरूज की तरफ होता है तो उसके ऊपर हसद और जादू का भी असर होता है, और इंडियन जो हैं वो बड़ा जादू को मानते हैं।
जी। जी बिल्कुल ऐसे। जी।
और एक वक्त आया था शाहिद अफरीदी के साथ भी ऐसा ही मामला था, वो जो भी मैच में परफॉर्मेंस करता था तो उसकी परफॉर्मेंस होती ही नहीं थी, तो फिर वो भी किसी बाबे के पास गया था, उसने दुआ करवाई थी और फिर शाहिद अफरीदी की गुड्डी चढ़ गई।
हम्म हम्म अच्छा, babar azam को वापस दुआ करानी चाहिए।
तो बा, babar azam को भी किसी बाबे का हाथ पकड़ना चाहिए।
हम्म
तो फिलहाल तो मैं pakistan cricket team की मौजूदा एनर्जी देखूंगा, फिर babar azam की मौजूदा एनर्जी देखूंगा, फिर babar azam का आने वाला मुस्तकबिल है उसके बारे में हम बात करेंगे।
जी। हम्म जी।
tarot card की एनर्जी से हम बात करते हैं कि pakistan cricket team के लिए babar azam, क्योंकि हमारा मौजू babar azam है, तो pakistan cricket team के लिए babar azam कैसा रहेगा आने वाले वक्त में।
जी। हम्म जी। ठीक
तो तीन ही कार्ड की एनर्जी निकालते हैं और इसमें यह भी देखेंगे कि क्या babar azam को कप्तानी सूट करती है कि नहीं, और उसमें यह भी देखेंगे कि जो babar azam है ये फ्यूचर में कैसा रहेगा पाकिस्तान के लिए।
हम्म हम्म। हम्म।
तो सबसे पहले देखते हैं कि pakistan cricket team के लिए babar azam किस तरह की एनर्जी रखता है।
बिल्कुल ऐसे ही। हम्म।
pakistan cricket team के लिए तीन कार्ड की एनर्जी से देखते हैं pakistan cricket team के लिए babar azam की कैसी एनर्जी नज़र आती है। तो जनाब यहाँ पे मैं आपको, मुझे मजबूरन चौथा पांचवा कार्ड भी निकालना पड़ा है, बल्कि छठा कार्ड भी निकालना पड़ा है, सातवां भी निकालना पड़ा है और आठवां भी निकालना पड़ा है।
आठवां भी ऐसा क्यों?
इस तरह यह है कि babar azam बहुत क्लैरिटी रखता था पाकिस्तान टीम के लिए, जिस तरह की उम्मीदें पाकिस्तान ने इसके ऊपर लगाई हुई थी उस तरह का रिजल्ट नहीं दे पाया।
हम्म।
हम हम जानते थे कि ये कप ला सकता है, इसके अंदर इतनी सलाहियत और काबिलियत है कि ये अपनी सलाहियतों से पाकिस्तान को जितवा सकता है, लेकिन इसका जो है निज़ाम उल्ट गया है, इससे काबू नहीं हुआ कुछ भी, चीज़ें इससे संभली नहीं है। तो अभी की पोजीशन में तो आ, शायद लोग ये कहें कि इसको क्रिकेट की टीम से ही निकाल दें, इस तरह की आपको एनर्जी नज़र आएगी यहाँ पे।
हम्म ऐसे ही।
और यहाँ पे ये डेथ कार्ड भी है कि इसको क्रिकेट को खैरबाद कहने के लिए भी कह दिया जाएगा, इतना जोर होगा इसके ऊपर, इतना प्रेशर होगा babar azam के ऊपर।
हम्म। babar azam। हम्म।
और फिर ये कि कोई थोड़ी बहुत शायद गुंजाइश बने, लेकिन अब babar azam को सारा मामला तय करने के लिए बहुत कुछ स्ट्रगल करनी पड़ेगी और यहाँ पे जिद्दोजहद और स्ट्रगलिंग का कार्ड है, तो babar azam की इस तरह की कैफियत पाकिस्तानी टीम के लिए नज़र आती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अच्छा, अब दूसरी बात अब देखते हैं कि babar azam की करंट अपनी एनर्जी क्या है।
हम्म। हम्म।
और फिर एक कार्ड मैं ये भी निकालता हूँ कि क्या babar azam के ऊपर कोई जादू का असर तो नहीं है, क्योंकि वो बाज़ औक़ात लोग कहते हैं कि जी इतना बड़ा प्लेयर जो है जादू बरहक है कि किस तरह जो है इसका शिकार हो गया, पाकिस्तान की पूरी कौम की उम्मीदें इसके साथ वाबस्ता थी, तो क्या babar azam के साथ कोई जादू का असर तो नहीं है?
हम्म। वाबस्ता है, बिल्कुल ऐसे ही।
एक ही कार्ड की एनर्जी से देखते हैं क्या babar azam के साथ कोई जादू या इवल पावर का असर तो नहीं है। असर है तो कार्ड में बताया जाए। तो यहाँ पे कार्ड पे ये नेगेटिविटी और बुरा असर और बद असर नज़र आ रहा है।
मतलब है कि उन पे जादू का असर।
babar azam जो है उदास तबीयत, खामोश तबीयत का मालिक बन चुका है। babar azam को अपना रूहानी इलाज भी करवाना चाहिए।
लास्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो रोए भी हैं।
तो हाँ, ये कार्ड ही इस बात का है ना, रोए हैं, परेशान है, उदास है, इस वक्त एनर्जी में जो है वो समझ नहीं लग रही कि मेरे साथ क्या हुआ। ये कार्ड ही नेगेटिव एनर्जी का है।
हम्म।
और babar azam का आने वाला मुस्तकबिल कैसा होगा, तो babar azam का आने वाला मुस्तकबिल कैसा नज़र आता है, कार्ड्स की एनर्जी क्या नज़र आती है, tarot cards से हम देखते हैं कि babar azam का आने वाला मुस्तकबिल कैसा नज़र आता है।
हम्म।
तो babar azam जो है यहाँ पे ये है कि अभी तो कुछ पुरसकून सुकून के लिए कहीं आउट ऑफ कंट्री ही रहेगा, कुछ थोड़ा सा आगे पीछे होगा, लेकिन ये है कि अभी उसको बड़ी स्ट्रगल स्ट्रगलिंग और मेहनत करना पड़ेगी।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
और यहाँ पे कुछ ऐसा भी आता है, नज़र आ रहा है कि शायद वो कोई काउंटी ज्वाइन कर ज्वाइन कर ले, कोई ऑस्ट्रेलिया या इंग्लैंड वहाँ चला जाए, और अभी उसके दिमाग में कुछ बातें चल रही हैं।
हम्म।
तो मैं यहाँ पे ये PREDICTION कर रहा हूँ कि babar azam इस वक्त जो है पाकिस्तान आने के लिए बड़ा घबराया हुआ है कि मैं कैसे सामना करूँगा, फेस कैसे करूँगा, इस तरह की पोजीशन नज़र आती है।
हम्म। फेस कैसे करूँगा? हम्म। हम्म।
और यहाँ पे मैं एक और चीज़ भी चेक करता हूँ कि क्या babar azam पाकिस्तानी टीम के लिए बिलाशुबा इस वक्त जो है, बिलाशुबा इस वक्त जो है पाकिस्तान की टीम क्राइसिस में है, babar azam के ऊपर प्रेशर है।
सर को मेरे सारे सवाल पता है। <laughs>
और यहाँ पे हम देखते हैं क्या babar azam जो है पाकिस्तान टीम के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है कि नहीं, और अगर हो सकता है तो अरबाब इख्तियार को चाहिए कि उसको हौसला दें, उसका साथ दें और उसको टीम का हिस्सा ही रखें, क्योंकि अगर बाज़ औक़ात कामयाबियाँ और नाकामियाँ जो है बड़े बड़े लोगों को पेश आती हैं, और अगर पाकिस्तान है तो वो पाकिस्तानी शहरी, और अगर बिका नहीं, अगर जुआ नहीं हुआ हुआ, और अगर जक,
नहीं हो सकता। हम्म। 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 बिल्कुल ऐसा ही है। हम्म। हम्म। सर फिर ये भी बताए ना कार्ड्स की जो है वो एनर्जी से कि वाकई किसी जुए में हमारी पाकिस्तानी टीम मुलव्विस है या फिर।
वो भी मैं इंशाल्लाह एंड पे चेक करूँगा। मगर यहाँ पे मैं जो है ये क्वेश्चन लूँगा कि क्या babar azam पाकिस्तानी टीम के लिए एक ही कार्ड से चेक कर लेते हैं कि कैसा रहेगा।
हम्म।
babar azam पाकिस्तानी टीम के लिए एक ही कार्ड की एनर्जी से देखते हैं कि babar azam पाकिस्तानी टीम के लिए कैसा रहेगा। तो एक ही कार्ड से देखते हैं तो अभी तो babar azam के लिए कैप्टन रहना और टीम में रहना मुश्किल नज़र आता है।
हम्म।
इसको तीन महीने के लिए जो है आगे पीछे करें, आगे पीछे करें इसको, ताकि इसको नसीहत आए कि इसने इतने बड़े इवेंट को इतना मामूली ले लिया।
रेस्ट लेना चाहिए। हम्म। हम्म।
तो अभी तो इसको स्ट्रगलिंग कर, स्ट्रगल करनी पड़ेगी।
हम्म।
अभी तो ये ज़रा प्रेशर में रहेगा और अभी तो जो है इसी तरह का मामला रहेगा।
हम्म। हम्म। अगर babar azam अपनी कप्तानी छोड़ दे, सिर्फ बल्लेबाजी पर फोकस करे तो वो कैसा?
हाँ, अगर babar azam सिर्फ बल्लेबाजी पे फोकस करे तो कैसा नज़र आता है, babar azam सिर्फ बल्लेबाजी करे तो कैसा नज़र आता है, तो बड़ा ज़बरदस्त परफॉर्मेंस करता हुआ नज़र आता है।
हम्म।
हमने कप्तानी के लिए शायद गलत बंदा चूज़ कर लिया जो कप्तानी का जो है प्रेशर नहीं बर्दाश्त कर सका।
हम्म।
तो मैं समझता हूँ कि इसको अब जो चांस दिया जाएगा वह इसलिए दिया जाएगा, आप सिर्फ कप्तानी छोड़ो, आप सिर्फ बैटिंग पे तवज्जो दो, शायद आप यहाँ पे एक चांस हो सकता है उसके लिए कि वो अपनी सिर्फ बैटिंग पे तवज्जो मरकूज़ करे और पाकिस्तान के लिए कामयाबियाँ समेटे, लेकिन कप्तानी उसके लिए अब नहीं है।
हम्म। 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 इंशाल्लाह। अब नहीं
और आपका एक सवाल,
कि पाकिस्तानी टीम जो है मुलव्विस है या फिर
पाकिस्तानी टीम टीम जो है क्या जुए में मुलव्वस नज़र आती है, पाकिस्तान टीम क्या जुए में मुलव्वस नज़र आती है, तो पाकिस्तानी टीम कुछ भी कर सकती है, इसके ऊपर कोई भरोसा ना करें।
बहुत बड़ा सवाल।
डेथ कार्ड है, अगर अच्छे खासे पैसे मिल जाएं हमें तो कोई बात नहीं, मैच हरा के हमें पाकिस्तान का कर्जा भी तो उतारना है।
ओके, लास्ट में देखने वाले नाज़रीन को क्या कहेंगे आप?
अच्छा जी, बात यह है कि नाज़रीन को यही कहना है कि बी पॉजिटिव, पॉजिटिव रहना चाहिए। ये खिलाड़ी हमारे ही हैं, पाकिस्तान से मोहब्बत करनी चाहिए।
हम्म
बिलाशुबा हम इस इवेंट में अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दे पाए तो दुआओं का साथ रहे तो इंशाअल्लाह ताला यही खोटे सिक्के जो है अच्छी परफॉर्मेंस दे देंगे।
हम्म हम्म हम्म
अल्लाह के ऊपर भरोसा रखें। यहाँ पे ये सोचना चाहिए कि उस जगह अगर हम होते तो हम क्या परफॉर्मेंस देते।
हम्म हम्म
बड़ा मैच है, बड़ी परफॉर्मेंस चाहिए होती है, मगर शायद इतनी बड़ी परफॉर्मेंस ये नहीं दे सके, लेकिन हैं तो पाकिस्तानी।
हम्म।